Hello friends, welcome to Parcham classes. आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं General Science के उन एमसीक्यूज को जो कि SSC सीजीएल में बहुत बार पूछे गए हैं 2022 में और 2023 में। उन सारे क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। टोटल 39 शिफ्ट में ये क्वेश्चंस हुए थे, तो मेरा टारगेट है कि मैं आपको सारे क्वेश्चंस यहाँ करवा दूं। उससे अलावा एक जो खास बात है इस सेशन की, ये तो आपको बुक्स में भी मिल जाएंगे, उससे रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस बनते हैं वो आप देखेंगे इस क्लास में, सबसे इंपॉर्टेंट है। और जब आप क्लास में आ रहे हैं तो आप ये सोच के चलिए कि आपको ये सेशन पूरा देखना है, लगभग 30 मिनट के आसपास होता है ये सेशन, पूरा देखना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। वाईटी के साथ साथ मेरा parcham Classes पर एक कोर्स है SSC General Science का, जिसको 2024 की सारी एग्जाम्स को टारगेट किया है मैंने। रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगी physics, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी की। साथ में आपको रिकॉर्डेड क्लासेस के साथ साथ आपको मिलने वाली हमारी जो क्लास की पीडीएफ होगी वो भी आपको अवेलेबल होगी, डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे, साथ में ही आपसे जो पीवाईक्यूज डिस्कशन होगा उसके भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। जीए का कोर्स, पूरा कोर्स जो कि history, geography, polity, physics, chemistry, biology, static GK, economics सबको कवर कर रहा है। सारे फीचर्स इसमें अवेलेबल होंगे। साथ में इसमें आपको 10 मॉक टेस्ट भी दिए जा रहे हैं, उनको भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके साथ बिल्कुल फ्री होंगे। जाइए parcham Classes पर। और एक स्पेशल आपके लिए एक टेस्ट सीरीज लॉन्च की है जिसमें 5500 क्वेश्चंस हैं। आप जाइए, 2020 इसमें 220 सेक्शंस रेस्ट होंगे। कंप्लीट आपकी प्रिपरेशन के चार चांद लगाने वाला पैकेज है, छोटा पैकेज है। कहाँ जाना है आपको इन सब के लिए? parcham Classes पर। कोई डाउट है तो आप हमें कॉल या मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की सेशन को। देखिए, आपके सामने जो क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्वेश्चन है कि हमारा जो लीवर है, ये क्या है हमारा लीवर, ठीक है। ये लीवर जो है वो क्या प्रोड्यूस करता है? बाइल जूस, है ना। लीवर क्या प्रोड्यूस करता है? बाइल जूस प्रोड्यूस करता है। एग्जाम में बहुत बार आता है कि इसको प्रोड्यूस कौन करता है, इसको लीवर हमारा प्रोड्यूस करता है। अब जब इसको प्रोड्यूस कर देता है तो ये क्या होता है? ये स्टोर होगा, ठीक है। स्टोर कहां पर होता है बाइल जूस? स्टोर होता है आपको गॉल ब्लेडर में। कहां होता है?
गॉल ब्लैडर में इसका क्या होता है, स्टोरेज होता है। पता लग गया लीवर क्या प्रोड्यूस करता है, बाइल जूस प्रोड्यूस करता है। और ये प्रोड्यूस होने के बाद कहाँ जाकर स्टोर होता है, गॉल ब्लैडर में जाकर स्टोर होता है। फिर गॉल ब्लैडर से के थ्रू क्या होती है, डक्ट के थ्रू, ये जो कॉमन डक्ट है, है ना, एक नलिका, डक्ट क्या होती है, एक छोटी नलिका पतली, है ना, उसके थ्रू क्या करता है, ये मिक्स हो जाता है हमारे फ्रूट, जो हमारा फूड है, खाना, है ना, डेडोनम में जाके मिक्स हो जाता है हमारे खाने में, फूड में, ठीक है। अब इससे रिलेटेड और क्या बनता है, इससे बनता है कि जो बाइल जूस है उसमें होता क्या क्या है एक्चुअल में, है ना। बाइल जूस में और क्या क्या होता है, देखो बाइल जूस में सबसे इंपॉर्टेंट है एक तो बाइल सॉल्ट्स होते हैं, बाइल पिगमेंट्स होते हैं, ठीक है, और सोडियम hydrogen कार्बोनेट होता है। तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बाइल सॉल्ट्स होते हैं, ठीक है, बाइल पिगमेंट्स होते हैं, सोडियम hydrogen कार्बोनेट होते हैं। अब मैं बात करूं कि ये बाइल हेल्प क्या करता है, जो ये बाइल जूस है वो हेल्प क्या करता है हमारे, जब हम खाना खाते हैं तो उसमें कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, प्रोटीन होते हैं, फैट्स होते हैं। ये क्या करता है, ये इमल्सीफाई करता है, हेल्प करता है इमल्सीफाई में किसके, फैट में। यानी अब मान लीजिए इतना बड़ा कोई फैट है, है ना, उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है डाइजेस्ट करके, है ना, छोटे छोटे स्मॉल, है ना, पार्ट्स में क्या कर देता है, इसको तोड़ देता है। ये इसका मेन काम है। अब इसमें क्या है, इसका कलर एग्जाम में पूछते हैं कि बाइल का कलर क्या है, तो भाई बाइल येलो ग्रीन कलर का क्या है, एल्कलाइन फ्लूइड है। अब ये एल्कलाइन क्यों है, इसकी भी बात करेंगे। आपको मैंने एक बात बताई पीएच वैल्यू के बारे में, तो बाइल का भी पीएच वैल्यू बहुत बार एग्जाम में पूछते हैं, कितना होता है, 7.7 होता है। कितना होता है, 7.7। 0 से 7 एसिड नेचर का है, है ना, 0 से 7, और 7 से 14 कैसा नेचर का होता है पीएच का, बेस नेचर का, एल्कलीन नेचर का होता है। तो ये 7.4 है, इसका मतलब इसका नेचर कैसा है, एल्कलाइन नेचर का है, ठीक है। बाइल सेक्रेटेड बाय लीवर होता है, ये हमने पढ़ लिया। स्टोर, देखो विटामिन ए स्टोर रखता है, इसमें क्या स्टोर होता है, विटामिन ए। अगर फ्यूचर में जब विटामिन ए की नीड होती है तो इसी स्टोरेज से काम आता है, तो क्या करता है, स्टोर करता है विटामिन ए को। अब ये तो हमने सारी चीजें अभी जो पढ़ाई थी वही है कि कहाँ से सेक्रेटेड होता है। तो यहाँ हमने क्या क्या देखा, इंपॉर्टेंट चीज थी कि बाइल जूस कहाँ से प्रोड्यूस होता है, ये लीवर में प्रोड्यूस होता है। ये स्टोर कहाँ होता है, गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है। क्या करता है ये, इस डक्ट के थ्रू हमारे फूड में चला जाता है, ठीक है। इसमें क्या क्या है, बिल सॉल्ट्स होते हैं, बिल पिगमेंट्स होते हैं, सोडियम hydrogen कार्बोनेट होता है। क्या करता है, हेल्प करता है इमल्सीफाई फैट को छोटे छोटे टुकड़ों में, स्मॉल पार्टिकल्स में तोड़ने का काम करता है। कलर होता है येलो ग्रीन कलर का, पीएच वैल्यू होती है 7.7।
अगला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा था कि जब हम लोग स्टडी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछते हैं कि जैसे द स्टडी ऑफ फंगई इसको क्या बोलते हैं, द स्टडी ऑफ एल्गी इसको क्या बोलते हैं, तो मैंने कहा स्टडी ऑफ फंगई क्या होता है, माइकोलॉजी। क्या होता है, माइकोलॉजी है। और study of algae, study of algae क्या है, वो है फाइकोलॉजी। दो क्वेश्चंस तो एग्जाम में डायरेक्ट आए थे कि माइकोलॉजी और फाइकोलॉजी क्या है। Study, the study of fungi myco and study of algae phycology. अब फंगई जो किंगडम है उसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। देखो दो तरह के होते होंगे सेल्स ये, या तो ये यूकैरियोटिक सेल से मिलकर बने होते होंगे या प्रोकैरियोटिक सेल से मिलकर बने होंगे। मैंने यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक, है ना, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, दो मैंने सेल्स आपको बताई थी। प्रोकैरियोटिक कौन सी सेल्स है, जिनमें न्यूक्लियस नहीं होता, ठीक है, और यूकैरियोटिक जिसमें होता है ट्रू न्यूक्लियस, जिनमें न्यूक्लियस होता है, केंद्रक जिनमें होता है। तो ये किंगडम जो फंगई किंगडम है कैसा है, यूकैरियोटिक किंगडम है। और इन फंगई में जो सेल वॉल होती है ना, वो सेल वॉल किसकी बनी होती है, काइटिन की बनी होती है, काइटिन की बनी होती है, ठीक है, जो कि क्या है, एक कार्बोहाइड्रेट है। अगर मैं बात करूं हमारा ये यूनिसेलुलर होता है या मल्टीसेलुलर होता है, ध्यान रखना एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो फंगई है वो मल्टीसेलुलर भी होते हैं और यूनिसेलुलर भी होते हैं। लेकिन यूनिसेलुलर का एग्जांपल बताइए, यीस्ट। अब कोई आपसे यहां कंफ्यूजन करता है कि जब हम लोग बात करते हैं फंगई किंगडम के बारे में तो कोई पूछे कि फंगई किंगडम में एक यूनिसेलुलर का एग्जाम्पल बताइए, तो आप क्या कहेंगे, यीस्ट एग्जांपल है। अगर कोई आपको मल्टीसेलुलर का एग्जांपल पूछे तो मशरूम आप खाते हैं, मशरूम और मोल्ड्स, ये क्या है, मल्टीसेलुलर के एग्जांपल हैं फंगी किंगडम में। अब भाई ये जो किंगडम है इसमें जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो कैसे नेचर के होते हैं, क्या वो हेटेरोट्रॉपिक, ऑटोट्रॉपिक, वो खुद अपना खाना बनाते हैं, किसी और पे डिपेंड है? तो भैया वो किसी और पे डिपेंड होते हैं, हेटेरोट्रॉपिक नेचर के होते हैं, ठीक है, हेटेरोट्रॉपिक नेचर के होते हैं। अब इसमें भी हेटेरोट्रॉपिक, एक तो किसी भी मरे हुए जीव को डीकंपोजर है ना, किसी भी मरे हुए जीव पर जाते हैं, है ना, और उससे अपना खाना बनाते हैं। और एक होता है पैरासाइट्स, है ना, दूसरों पर निर्भर होते हैं। ठीक, दोनों तरह के हम होंगे। अब इनकी जो बॉडी है, जो फंगई किंगडम में जो भी ऑर्गेनिज्म होती है, उनकी बॉडी फिलामेंट्स की बनी होती है और इन फिलामेंट्स को एक्चुअल में बोलते हैं हाइपे। हाइपे क्या बोलते हैं, हाइपे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत बार एग्जाम में कि हाइपे क्या है।
रिप्रोडक्शन है ना, रिप्रोड्यूस करते हैं यूजिंग किसके थ्रू, स्पोर्स के थ्रू। तो आज की क्लास में हमने फंगई किंगडम और एल्गी किंगडम जो दो देखे, इनमें से हमने फंगई की बात की। फंगई किंगडम के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट था कि भाई ये यूकैरियोटिक्स होते हैं, इनकी सेल वॉल काइटिन की बनी होती है, ये यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर होते हैं, यीस्ट एक यूनिसेलुलर है और मोल्ड्स या मशरूम क्या है, मल्टीसेलुलर। मल्टीसेलुलर और यूनिसेलुलर का मतलब यूनि जो एक सेल से मिलकर बने हो, और मल्टीसेलुलर जो एक से ज्यादा सेल से मिलकर बने हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब एग्जाम में कुछ स्टडी से रिलेटेड और क्या-क्या पूछ सकते हैं, जैसे जूलॉजी में हम किसकी स्टडी करते हैं, जूलॉजी, ठीक है, जूलॉजी में हम लोग स्टडी करते हैं स्टडी ऑफ एनिमल्स। किसकी स्टडी करते हैं, स्टडी ऑफ एनिमल्स। एनिमल्स की स्टडी हम लोग जूलॉजी में करते हैं। अगर मैं बात करूं बॉटनी, ठीक है, हो सकता है कुछ के लिए ये वर्ड इजी हो एक बार के लिए। बॉटनी में किसकी स्टडी करते हैं, प्लांट्स की स्टडी करते हैं, ठीक है। अब कोई आपको पूछे कि बताइए माइक्रोबायोलॉजी में किसकी स्टडी करते हैं, माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी में आपको तो माइक्रो यानी छोटे, है ना, जीवों की बात कर रहे हैं, जैसे हम लोग, मैं कहूं छोटे, जैसे वायरस की स्टडी करना, बैक्टीरिया की स्टडी करना, ठीक है, प्रोटोजोआन्स की स्टडी करना, छोटे माइक्रोज ऑर्गेनिज्म की स्टडी करना है। अगर मैंने बता दिया माइकोलॉजी और फाइकोलॉजी, अभी मैंने बता दिया स्टडी ऑफ एल्गी और स्टडी ऑफ फंगई मैंने बता दिया। एंटीमोलॉजी है ना, एंटोमोलॉजी है ना, इसमें क्या है, हम ना इसमें इंसेक्ट होते हैं, छोटे जीव, कीट जिनको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इंसेक्ट्स, कीट, उनकी स्टडी करना होता है। अगर भाई इथियोलॉजी है ना, इथियोलॉजी की स्टडी करते हैं फिश की, मछलियों की, फिशेज। ओरिंथोलॉजी, ओरिंथो, देखो ओरिंथो को कुछ ऐसा करेंगे, ओरिंथोलॉजी, ओरिंथोलॉजी होता है क्या, बर्ड्स, पक्षी होते हैं, बर्ड्स की स्टडी करना, study of birds. Virology, virus की स्टडी, बैक्टीरियोलॉजी, बैक्टीरिया की स्टडी। तो zoology animals, botany plants, microbiology micro organism, virus, bacteria, protozoans, ठीक है। माइकोलॉजी और फाइकोलॉजी मैंने बता दिया, माइकोलॉजी फंगई की स्टडी और फाइकोलॉजी एल्गी की स्टडी, ठीक है, है ना। एंटोमोलॉजी इंसेक्ट की, कीटों की स्टडी, इथियोलॉजी फिशेज की स्टडी, ऑर्निथोलॉजी बर्ड्स की स्टडी, वायरो वायरस और बैक्टीरिया बैक्टीरिया की। अब एक क्वेश्चन हमारे दिमाग में होता है, ये हमने सेकंड क्लास में भी पढ़ा था, सेल।
देखिए सेल ये जो वर्ड है, ये सबसे पहले इस वर्ड का जो फॉर्मेशन है, है ना, वो किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था, रॉबर्ट हुक ने किया था। और अब मैं आपको ये बात कहूं तो कहीं ना कहीं रॉबर्ट हुक को, है ना, ही फादर बोलते हैं, फादर ऑफ साइटोलॉजी। साइटोलॉजी का मतलब क्या होता है? जैसे हमने अभी स्टडी ऑफ एल्गी और फंगी पढ़ा, ऐसे ही स्टडी ऑफ सेल, कोशिका की स्टडी क्या है, वो है साइटोलॉजी। स्टडी ऑफ सेल क्या है? साइटोलॉजी। अच्छा, अब सेल की जब बात करते हैं तो सेल का जेनेटिक मटेरियल क्या है? डीएनए, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। और जो रॉबर्ट हुक ने जो सेल की डिस्कवरी की थी वो डेड सेल्स थी। कैसे सेल थी? डेड सेल्स, यानी मृत कोशिकाएं थी। फिर अगर डेड सेल्स की बात कर रहे हैं, अगर लिविंग सेल्स की बात करेंगे तो सर लिविंग सेल्स को डिस्कवर किया था एंटोनी ल्यूवेन हॉक ने, ल्यूवेन हॉक। अब हमने लास्ट क्लास में यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक को डिस्कस किया था। फिर मैंने बोला था कि जब नेक्स्ट क्लास आएगी तो मैं आपको प्लांट और एनिमल सेल से रिलेटेड कुछ फैक्टर बताऊंगा। देखिए अब बात करें प्लांट सेल्स की। प्लांट सेल्स में सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है ना, उनमें सेल वॉल होती है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, फोकस करना इस बात को। क्या होती है? सेल वॉल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिर्फ प्लांट सेल्स में होती है। इसका मतलब एनिमल सेल्स में सेल वॉल नहीं होती, बिल्कुल सही है। वैक्यूल्स होते हैं ना, वैक्यूल्स है ना, वैक्यूल्स है ना, ये रहे वैक्यूल्स, देखो है ना, ये लार्ज होते हैं, बहुत बड़ा दिख रहा है, देखो वैक्यूल्स आपको बहुत बड़ा दिख रहा है, जबकि इसमें जो वैक्यूल्स है देखो कितना छोटा है और इसमें कितना बड़ा। तो लार्ज सेंट्रल वैक्यूल्स होते हैं, इसमें स्मॉल वैक्यूल्स होते हैं। अगर मैं बात करूं क्लोरोप्लास्ट, इसमें क्या होता है प्लांट सेल्स में क्लोरोप्लास्ट, ये दूसरा इंपॉर्टेंट डिफरेंस है मेजर, इनमें क्लोरोप्लास्ट नहीं होता, ठीक है। अगर मैं बात करूं इसमें लाइसोसोम और सेंट्रोसोम की कमी होती है, इनमें नहीं होता, लेकिन एनिमल सेल्स में है ना सेंट्रोसोम्स या लाइसोसोम्स होते हैं। तो एनिमल सेल्स और प्लांट सेल्स का बेसिक डिफरेंस में हमें एक तो सेल वॉल और एक क्लोरोप्लास्ट, दोनों को इंक्लूड करके चलना है। और लेकिन अगर प्रायोरिटी पे आ जाएगा, मान लो दोनों पूछे कि इनमें से क्या डिफरेंस है, दोनों ऑप्शंस हो, तो आप पहले ध्यान रखना सेल वॉल को करेंगे, सेल वॉल को पहले करने वाले हैं। हमें पता लग गया। चलिए नेक्स्ट, अब ब्लड से related questions है, बहुत सारे क्वेश्चंस ब्लड से रिलेटेड एग्जाम में आ रहे हैं और इसलिए मैंने ब्लड को सेपरेट कर दिया है अलग से। देखिए अब एक चीज ध्यान रखना, ब्लड की बात करते हैं, ब्लड ये रहा, उनको पॉइंट्स को हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे क्योंकि कॉन्सेप्ट यहां ही बता देता हूं आपको, क्योंकि ये तो एग्जाम में पूछा और ये एक्स्ट्रा फैक्ट था आपके। ब्लड, ब्लड एक क्या है? टिश्यू, इंपॉर्टेंट बात है। ब्लड क्या है? एक टिश्यू है, ओके। ये टिश्यूज हैं, लेकिन कौन से टिश्यूज हैं? तो कनेक्टिव टिश्यू है, क्या है? कनेक्टिव टिश्यूज है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, कनेक्टिव टिश्यूज है। साथ में ही ये फ्लूइड होते हैं नेचर में, है ना, फ्लूइड नेचर में होते हैं, बिल्कुल सही है। नेचर में कैसे हैं? फ्लूइड होते हैं। ये क्या करते हैं, हमारा जो, जैसे हमारी बॉडी है उसमें क्या है, ये वेसल्स के थ्रू क्लोज सिस्टम में पैक है ना, वेसल्स के थ्रू हमारी बॉडी में सर्कुलेट करते रहते हैं। खुली थोड़ी ना, आप थोड़ी हमारा ब्लड ऐसे अंदर घूम रहा है, वो वेसल्स में घूम रहा है, छोटी छोटी पतली, है ना, उन वेसल्स में हमारी पूरी बॉडी में घूम रहे हैं। इसका जो पीएच होता है ना ब्लड का पीएच, यहाँ, यहाँ मेंशन कर देता हूँ, पीएच जो वैल्यू है ब्लड की, पीएच होता है 7.4। ये बहुत बार एग्जाम आता है। पीएच कितना होता है? 7.4। इसका मतलब 7 और 14 के बीच की बात, यानी इसका नेचर कैसा है, थोड़ा सा, है ना, एल्कालाइन नेचर का है, थोड़ा बेस नेचर का होता है। अब बात करता हूं कि ब्लड, ये तो हम बेसिक बात है ब्लड्स की कि क्या है, कितना पीएच है, कौन से टिश्यूज हैं, कैसे फ्लो करता है। अब यहां देखना फंक्शंस है ब्लड के। अब ब्लड के फंक्शंस बताऊं क्या है। अब ब्लड क्या करता है, हमारी पूरी बॉडी में सर्कुलेट होता है, बिल्कुल सही है। जो स्पेशल जो सप्लाई एसेंशियल न्यूट्रिशंस होते हैं ना, जैसे मान लो जैसे अमाइनो एसिड्स है, फैटी एसिड्स है, ग्लूकोज है, वो सेल तक पहुंचाता है, कोशिकाओं तक पूरी बॉडी में सर्कुलेट करता है। ट्रांसपोर्ट करता है ऑक्सीजन का, कार्बन डाइऑक्साइड्स का, ठीक है, हार्मोन्स का। हमारे ब्लड क्या करता है फंक्शन, हमारे ब्लड का क्या है, जो ब्लड का लॉस हो रहा है उससे बचाना हमें, ब्लड डिजीज से हमें प्रोटेक्ट करना, हमारी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल करता है ब्लड। हमारे क्या है, ब्लड हमारी बॉडी को टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। अब एग्जाम में क्या क्या पूछा है, अब देखो कंपोजिशन देख लो ब्लड का। प्लाज्मा 55% होता है, ऑलमोस्ट 55% होता है, कई जगह 60 भी लिखा होगा, है ना, 55% होता है। व्हाइट ब्लड सेल्स होती हैं डब्ल्यूबीसी या प्लेटलेट्स, वो 4% होती हैं। रेड ब्लड सेल्स कितनी होती है, 41% होती है। तो कंपोजिशन एग्जाम में पूछते हैं। प्लेटलेट्स आर डेड, कहां पर मृत होती है, कहां जाके डेड होती है, स्प्लीन में। कहां होती है, स्प्लीन में डेड होती है। ब्लड हेल्प, ब्लड क्लोटिंग में कौन हेल्प करता है, ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है प्लेटलेट्स। हमारी बॉडी का, हमारे ब्लड का कितना 4% पार्ट इसमें होता है। अब बात करें कि ब्लड में प्लाज्मा कितना होता है, 55 से 60% होता है। अब मैं बात करूं लिक, है ना, लिक्विड पार्ट ऑफ ब्लड, हमारे ब्लड का लिक्विड पार्ट कौन सा है, वो प्लाज्मा ही होता है हमारी बॉडी में, क्योंकि वो जो दूसरे पार्ट्स हैं जैसे प्लाज्मा और आरबीसी वो तो फ्लूइड नेचर में होते हैं, तो लिक्विड पार्ट है वो क्या है, वो है प्लाज्मा। ब्लड क्लोटिंग में हेल्प कौन करता है, विटामिन के। मैंने बताया था विटामिन क्या करता है, ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है। तो ब्लड से रिलेटेड सारे एमसीक्यूज मैंने डिस्कस करते हैं जो एक्सपेक्टेड है और जो आ चुके हैं दोनों को। नेक्स्ट, The site where complete digestion of carbohydrates, proteins and fat take place is called small intestine. देखिए एक ऐसी जगह पूछा है जहां कंप्लीट डाइजेशन होता है, है ना, कार्बोहाइड्रेट्स का, प्रोटीन का और फैट का, ठीक है। कंप्लीट डाइजेशन कहां होता है? देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, मैं आपको बता दूं मैक्सिमम जो डाइजेशन है वो यही होता है, मैक्सिमम डाइजेशन, ठीक है। अब इस डाइजेशन में थोड़ा सा समझने पहले हम स्मॉल इंटेस्टाइन को देखते हैं। जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ये एडल्ट्स में लगभग सिक्स मीटर होती है। कितनी होती है? छह मीटर लंबी होती है, सिक्स मीटर होती है लॉन्ग, सिक्स मीटर लॉन्ग होती है। इसके तीन सब पार्ट्स हैं, कौन कौन से हैं? इसमें तीन सेगमेंट्स हैं, डेडुनम है ना, जेजुनम और इलियम। अब कोई इनमें से पूछे कि इनमें सबसे, तो इलियम सबसे बड़ी है, थ्री पॉइंट फाइव मीटर। कितनी है? थ्री पॉइंट फाइव मीटर। और जो इलियम पार्ट है यही लास्ट में, यही लास्ट में, ये सबसे लास्ट पार्ट है, और ये कहां चला जाता है, किससे कनेक्ट हो जाता है? लार्ज इंटेस्टाइन से, है ना, यानी बड़ी आंत से कनेक्ट हो जाता है। अब बात करें कि स्मॉल इंटेस्टाइन में मेन साइट है डाइजेशन की और एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड की, यानी लगभग लगभग सारा डाइजेशन यही होता है। अब बचा हुआ, अब मान लो कोई चीज जो स्मॉल इंटेस्टाइन ने एब्जॉर्ब नहीं कर पाए या अनडाइजेस्टेड फूड कहां जाता है, आगे चला जाता है हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में। फंक्शंस की बात करते हैं, फंक्शंस ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन की बात करते हैं। Small intestine is the part of intestine where 90% of digestion and absorption, यानी लगभग लगभग हमारे खाने का नब्बे परसेंट, नाइंटी परसेंट डाइजेशन यहां हो जाता है और टेन परसेंट जो है वो हमारे स्टमक और हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में होता है। अब बात करते हैं कि ये सारी चीजें तो थी एग्जाम में बार-बार पूछी जा रही हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि हमारे फूड का डाइजेशन कहां से स्टार्ट होता है, कहां से हमारा भोजन खाने डाइजेशन स्टार्ट होता है, हमारा डाइजेशन स्टार्ट होता है माउथ से, खाना मुख से स्टार्ट होता है, वहीं से हम डाइजेशन शुरू कर देते हैं कार्बोहाइड्रेट्स का, और कहां तक जाता है, माउथ से एनस तक जाता है, है ना, एनस तक, माउथ से एनस हमारी गुदा तक जाता है। ये तो था हमारे डाइजेशन का पार्ट। अब कुछ क्वेश्चंस जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, एक तो देखो बहुत बार आपने देखा होगा protein, protein, protein factory, ribosomes बार बार डिस्कस करते हैं। तो भाई प्रोटीन जो है वो फैक्ट्री, वो किसको कहते हैं, वो प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं राइबोसोम्स को। किसको बोलते हैं? प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं राइबोसोम्स को। और प्रोटीन सिंथेसिस कहां होता है? राइबोसोम्स में होता है।
दो चीजें हमने देख ली, ये तो था एग्जाम में कंटिन्यूअसली पूछा जा रहा है बार बार में, ध्यान रखना। राइबोसोम्स है ना प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक दोनों सेल्स में होता है, सेवेंटी एस और एटी एस, ठीक है। सुसाइड बैग किसको कहते हैं, एग्जाम में बहुत बार है लाइसोसोम, ये वो क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछ लिए गए हैं। लाइसोसोम सुसाइड बैग किसको कहते हैं, लाइसोसोम को कहते हैं। लाइसोसोम को डिस्कवर किसने किया, डी दुबे ने किया। किसने किया, डी दुबे ने किया। लाइसोसोम की अगर मैं बात करूं, देखो आप राइबोसोम्स को दिखाता हूं मैं आपको, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये वाली, ये देखो ऐसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये टू टाइप्स के होते हैं, रफ एंडोप्लाज्मिक और स्मूथ। रफ में क्या होता है, राइबोसोम, ये छोटे छोटे पार्टिकल्स आपको अगर दिख रहे हो ऐसे, ये क्या है, ये राइबोसोम्स है, ये क्या है, राइबोसोम्स है। अब रही लाइसोसोम, राइबोसोम्स को हमने डिस्कस किया, लाइसोसोम को डी डुबे, सुसाइड बैग, दो चीजें हमने। लाइसोसोम्स क्या है, lysosome are the organelles responsible, ये किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है लाइसोसोम, ब्रेकडाउन करने में सेलुलर वेस्ट को, जो सेलुलर के वेस्टेज होते हैं उनको ब्रेकडाउन कर देता है, छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं, तभी तो आपको डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम होगा, तभी तो छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेकडाउन कर पाएगा। लाइसोसोम है low pH in the inside, और लाइसोसोम अंदर क्या रखता है, अपने अंदर एक लो पीएच वैल्यू रखता है ना, क्या रखता है, लो पीएच, यानी बहुत कम, यानी थोड़ा सा लो पीएच का मतलब क्या है, अब पीएच जीरो से सेवन यानी लो की तरफ जा रहे हैं तो उसका नेचर क्या है, एसिडिक है। क्या नेचर, एसिडिक, मतलब ज्यादा, तभी तो ये क्या करता है, सुसाइड बैग इसीलिए कहते हैं, खा जाएगा। आपको पता है एसिड क्या करता है, जला देता है, खत्म कर देता है, और अलाउ करता है डाइजेशन एंजाइम को वर्क करने के लिए कि आओ और क्या करो, जो वेस्ट मटेरियल है उनका ब्रेकडाउन करो, ये काम करता है लाइसोसोम। अब ब्लड के जनरल फैक्टर्स, कंपोजिशन, फंक्शंस, वो तो हमने देखे। अब एक आरएच फैक्टर या ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में पूछ रहे हैं। जैसे आरएच फैक्टर किससे रिलेटेड है, तो आरएच फैक्टर सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये ब्लड से रिलेटेड है। आरएच फैक्टर से रिलेटेड रिसर्च किसने किए, लैंडस्टीनर और विनर ने किए थे, ये इंपॉर्टेंट है। First study of blood circulatory system, हमारे ब्लड का जो सर्कुलेटरी सिस्टम है इसके बारे में विलियम हार्वे ने बात की थी, विलियम हार्वे ने फर्स्ट टाइम बात की थी। ब्लड, अब इसमें दो तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछते हैं कि जो ब्लड कैरी करता है, अब ब्लड कैरी करने का मतलब दो है, है ना, क्या है, हमारी बॉडी से हार्ट, हमारी बॉडी से हमारे हार्ट में जो करता है वो काम करता है वेसल्स, और हमारे हार्ट से हमारी बॉडी में यानी अपोजिट वो काम करता है आर्टरी। तो वेसल्स और आर्टरी बहुत छोटी चीज है लेकिन कंफ्यूजन बना रहता है। हमारा पेस मेकर का काम क्या है, एग्जाम में पूछते हैं पेस मेकर। पेस मेकर हमारे हार्ट बीट को कंट्रोल करता है। क्या करता है? हार्ट बीट को कम कंट्रोल करता है। और हमारे ब्लड का प्यूरिफिकेशन कहाँ होता है? किडनी में होता है। मुझे लगता है ब्लड वाले सारे कॉन्सेप्ट आज आपके दिमाग से आ गए। आर एस है ना, रिसस फैक्टर क्या है, आर एच रिसस फैक्टर क्या है? ये एक तरह का अनदर टाइप ऑफ प्रोटीन है। ये एक तरह का क्या है? प्रोटीन है, जो कहां होता है, है ना, ये प्रेजेंट होता भी है और नहीं भी होता। कहां पर? आरबीसी में, रेड ब्लड सेल्स में। आरबीसी में कुछ लोगों में प्रेजेंट होगा, कुछ में नहीं होगा, है ना। इसका नाम रिसस मॉस्क्यू नामक बंदर के नाम पर पड़ा, ठीक है। आरएच फैक्टर जिसमें होगा, आरएच पॉजिटिव का मतलब क्या है? उसमें ये एंटीजन प्रेजेंट है, और आरएच नेगेटिव का मतलब क्या है? इसमें ये एंटीजन एब्सेंट है। पॉजिटिव और नेगेटिव का इतना सा मतलब है। हार्ट और सर्कुलेटरी सिस्टम के कुछ क्वेश्चंस ये भी बनते हैं कि हमारे हार्ट का जैसे फंक्शन क्या है, हमारे हार्ट का फंक्शन क्या है? हमारे हार्ट का एक्चुअल फंक्शन होता है maintain blood pressure, blood pressure को मेंटेन करना। हार्ट का काम क्या है? ब्लड प्रेशर को मेंटेन करना। ब्लड वेसल्स, आर्टरीज और कैपिलरीज बात करते हैं। अब देखो ब्लड वेसल्स क्या करते हैं? ब्लड वेसल डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ब्लड को पूरी बॉडी में, है ना, और हार्ट तक ले जाती हैं। और आर्टरीज क्या करती हैं, है ना, आपको बताया मैंने आर्टरीज और वेन्स के बारे में। अब ब्लड क्या करता है? ऑक्सीजन को ले जाता है, ये भी मैंने बता दिया, कार्बन डाइऑक्साइड ये सारी पहुंचाता है, हार्मोन्स इन सबको, है ना, हमारे ब्लड में, हमारी पूरी बॉडी में। और जो एसेंशियल elements होते हैं, जो न्यूट्रिशंस होते हैं, जैसे अमाइनो एसिड्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, ये सारी चीजें ले जाता है। अब क्या है, अब कुछ क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट हैं जो सेल टॉपिक से रिलेटेड है, ताकि क्वेश्चंस कवर हो जाए। और देखो मैंने कनेक्ट भी कर लिया है, जैसे हमने पढ़ा था अभी कि स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है या फंक्शनल यूनिट, लाइफ की फंक्शनल यूनिट क्या है? सेल है। सेल ही है सब कुछ, जितने ऑर्गेनिज्म है वो सब किससे मिलकर बने हो? सेल से मिलकर बने होते हैं। एक स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए कि कैसे बने सेल से, और बहुत सारी सेल मिलकर क्या बनाती है? टिश्यू। इसका मतलब टिश्यू भी सेल ही है, है ना। टिश्यू से बनते हैं ऑर्गन, यानी ऑर्गन भी कहीं ना कहीं सेल के हैं, और ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बना है, है ना। और ऐसा ही हमारी किसी भी या हमारी किसी भी बॉडी का, ऑर्गेनिज्म का, किसी भी शरीर का, हमारी बॉडी का डेवलपमेंट हुआ है।
सबसे छोटी सेल कोई पूछ ले, स्मॉलेस्ट सेल माइकोप्लाज्मा, सबसे स्मॉलेस्ट सेल, सबसे छोटी सेल क्या है? माइकोप्लाज्मा, बहुत छोटी होती है। लॉन्गेस्ट नर्वस सिस्टम में जो न्यूरॉन्स होते हैं, है ना, वो सबसे लंबी सेल है, सबसे स्मॉलेस्ट और सबसे लॉन्गेस्ट। अब मैं बात करूं कि कोई पूछे हमारे नर्वस सिस्टम का बात कर रहे हैं, तो नर्वस सिस्टम में हमारी क्रिएटिविटी और फंक्शनल यूनिट क्या है? न्यूरॉन्स। हमने पढ़ा हुआ है क्लास टेंथ में, न्यूरॉन्स होते हैं। हमारी जो नर्वस सिस्टम का मेन जो फंक्शन यूनिट है ना, कौन फंक्शन करता है भाई? न्यूरॉन्स फंक्शन करता है, ठीक है। बात करते हैं हमारी सेल में, हमारी सेल में जो रेस्पिरेशन होता है, हमारी सेल खुद श्वसन क्रिया करती है, रेस्पिरेशन करती है, वो कहाँ होता है? वो सेल में होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। अब आ जाइए भाई, माइटोकॉन्ड्रिया को निचोड़ देते हैं। आइए, कैसे निचोड़ेंगे सर? माइटोकॉन्ड्रिया का शेप कैसा होता है, उसकी साइज कैसी होती है? तो रोड शेप का होता है। कैसे रोड? रोड। इस शेप कैसी होती है? रोड शेप का होता है। इसको पावर हाउस ऑफ सेल भी क्या कहते हैं? किसको कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं power house of cell. Mitochondria को डिस्कवर किसने किया था? कोहलर ने, ठीक है, ये भी हमें पता लग गया, ये लीजिए, है ना। बायोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया को बायोप्लास्ट भी बोलते हैं। किसने बोला था बायोप्लास्ट? देखो बायोप्लास्ट पहले तो अगर नहीं दिख रहा है तो बायोप्लास्ट, और इसको बोला था अल्टमान ने, अल्टमान ने इसको बायोप्लास्ट बोला था, ठीक है। और माइटोकॉन्ड्रिया किसने बोला भाई? बायोप्लास्ट का हमें पता लग गया कि माइटोकॉन्ड्रिया किसने बोला। माइटोकॉन्ड्रिया बोला था कार्ल विंडे ने, कार्ल विंडे ने। फंक्शंस क्या है माइटोकॉन्ड्रिया के? एटीपी, एनर्जी को प्रोड्यूस करना, है ना, तभी तो उसको पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। रेगुलेट करता है हमारी बॉडी में हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को, कैल्शियम को बैलेंस करता है हमारी बॉडी में, है ना, और स्टेम सेल को रेगुलेशन करता है। स्टेम सेल से रिलेटेड रेगुलेशन भी माइटोकॉन्ड्रिया में ही होते हैं। रेस्पिरेटरी रेट, हमारे ह्यूमंस में जो रेस्पिरेटरी रेट, एडल्ट की बात कर रहा हूं मैं, किसकी बात कर रहा हूं? एडल्ट की, तो कितनी होती है? 12 से 18 टाइम्स सांस, ये वाली। लेकिन छोटे जो बच्चे होते हैं उनमें बहुत ज्यादा होती है, एक मिनट में 35 अप्रोक्स, मतलब काउंटेबल नहीं है, एक दो कम ज्यादा हो सकती है, 35 अप्रोक्स होती है। रेस्पिरेटरी सबसे कम कब होती है? जब हम लोग सो रहे होते हैं, है ना, बेड टाइम जब हम सो रहे होते हैं सबसे कम हमारी रेस्पिरेटरी रेट सबसे कम होती है। वैसे तो हमारी होती है 12 से 18, लेकिन है ना, अगर इनमें सबसे कम देखें तो बेड टाइम होती है। आप जब कभी-कभी आपको पेन होता है हार्ट में, है ना, ध्यान रखना, एक तो हार्ट हमारे लेफ्ट साइड होता है, तो कोई आपको यहाँ दर्द हो रहा है तो घबराइए नहीं, है ना, लेफ्ट साइड में होता है। और जब हमें लगता है कि हमारे जो हार्ट जो कभी लगता है कि यार हार्ट अटैक जैसे प्रॉब्लम से ना आ जाए और हमें पेन हो रहा हो, तो हम ईसीजी करवाते हैं, है ना, ईसीजी करवाते हैं। ईसीजी क्या करता है, हमारे हार्ट की पल्स को चेक करता है, कुछ ऐसा देखता है, एक ऐसा ग्राफ आपको देता है छोटा, और फिर डॉक्टर देखता है कि नहीं आपको दिक्कत नहीं है, हाँ जी आपको दिक्कत है, आपको स्टंट डलवाने पड़ेंगे, आपको हार्ट सर्जरी करवानी पड़ेगी। और ये जो फोटो है वो हमारी रेस्पिरेटरी रेट की है, ये जिफ थी लेकिन वो पीपीटी में होने से ये आपको जिफ नहीं देख पाएंगे आप। विटामिन की बात करते हैं। विटामिन दो तरह की बातें की थी कि फैट सोलेबल और वाटर सोलेबल। देखो फैट में और वाटर में इतना ध्यान रखना, बी और सी वाटर में सोलेबल होते हैं और बचे हुए सब फैट में सोलेबल होते हैं। एक एग्जाम में क्वेश्चन आया था, बहुत इंपॉर्टेंट था कि सुक्रोज में क्या होता है, तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज के मिलकर क्या बनाते हैं, सुक्रोज बनाते हैं, ठीक है। ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज मिलकर क्या बनाता है, सुक्रोज बनाते हैं। अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है भाई, वीडियो को लाइक करिए, आप लाइक करेंगे मुझे मोटिवेशन लगेगा और मुझे लगेगा कि आपको इस चीज की और ज्यादा नीड है, तो मैं आपके लिए और ज्यादा सेशन इससे रिलेटेड लेकर आऊंगा। अगर मैं बात करूं, हमें इमीडिएट एनर्जी चाहिए, कोई प्लेयर है उसको फास्ट तुरंत एनर्जी चाहिए, क्या खिलाओगे आप उसे ताकि उसको एनर्जी मिल पाए, इंस्टेंट एनर्जी के लिए, तुरंत एनर्जी के लिए कार्बोहाइड्रेट। क्यों? क्योंकि कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन कहां हो जाता है, माउथ में, हमारे मुंह में ही इसका डाइजेशन हो जाता है। क्वाशियोरकोर और मेरेस्मस, ये दो डिजीज है ना, ये एक्चुअल में प्रोटीन डिजीज है, यानी प्रोटीन की कमी की वजह से, लैक ऑफ प्रोटीन की वजह से हो जाती है क्वाशियोरकोर और मेरेस्मस। प्रोटीन ज्यादा से ज्यादा बचपन में 14 इयर्स के बाद हमें खूब प्रोटीन लेना चाहिए, है ना, ताकि हम क्या बन पाए, बॉडी बिल्डर बन पाए। The most abundant organ compound in nature, cellulose most abundant है, सबसे ज्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो दो इस यूनिवर्स में नेचर में होता है। अच्छा, एक क्वेश्चन थोड़ा सा नया था और मुझे लगा एग्जाम में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, रेडोन। कौन सी ऐसी गैस है जिसका यूज ट्रीटमेंट करते हैं कैंसर के इलाज में? कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए कौन सी गैस, रेडोन गैस का यूज करते हैं। कोई पूछा आपको पिनेकल, है ना, पिनियल, पिनियल जो ग्लैंड है, पिनियल ग्लैंड कहाँ होती है? हमारे ब्रेन में, ध्यान रखना। लोकेशन बहुत बार पूछते हैं कि कौन सी ग्लैंड कहाँ होती है, तो नेक्स्ट सेशन में मैं आपको जितने भी ग्लैंड है उनकी लोकेशन के साथ लेकर आऊंगा ताकि आपको रिकॉल हो जाएंगे, ठीक है। मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस डिजीज हमारे ब्रेन से रिलेटेड है। देखो वैसे मैंने कनेक्ट किया है सारी चीजों को, है ना, बट फिर भी क्या होता है कि जब स्पेसिफिक टॉपिक को जैसे कवर कर लेते, जैसे आज ब्लड का नाम था तो ब्लड में हर बार एक क्वेश्चन आता है, तो मैंने ब्लड को सारा बना लिया। ऐसे ही अब मैं ग्लैंड, नेक्स्ट टॉपिक मेरा ग्लैंड है, उसमें मैं ग्लैंड से रिलेटेड सारे क्वेश्चन ले आऊंगा। अगर आपकी बॉडी का लो टेम्परेचर हो जाए, है ना, लॉस ऑफ एक्सेस हार्ट, है ना, हीट, है ना, हमारी बॉडी में, तो क्या है, क्या होता है, हाइपोथर्मिया होता है। और ह्यूमंस में, है ना, ह्यूमंस में क्या हो जाता है, हाइपोथर्मिया हो जाता है, जिसमें due to low body temperature, loss of excess heat from the body, ज्यादा हीट हमारी बॉडी से प्रोड्यूस होती है।
आज का सेशन में मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आया, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन आपके लिए लेकर आया। आप इस पीडीएफ को एक बार नोट डाउन करिए, इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और जब आप दोबारा एक लिस्ट बना लीजिए कि मुझे ये वीडियो टू एक्स में देखना है, तो जब आप दोबारा देख रहे हो तो टू एक्स में देख रहे हो तो आधे टाइम में ही आप इसको रिकॉल कर पाएंगे। तो thank you everyone, bye bye, take care.